मूवी की सुरुवात होती है और हमें एक 40 साल की जिमनाश टीचर अनीता को दिखाया जाता है अनीता एक स्कूल में जिमनाश टीचर का जॉब लेती है और आज उसका स्कूल में पहला दिन है इसके बाद अनीता कलास में आकर अपना introduction देती है और फिर वो students से अपने बारे में कुछ कहने को कहती है और तभी उन students में से एक लड़का जिसका नाम मारकस है वो कहता है मेरे पास सबसे बड़ा डिग है ये सुनकर पूरा कलास हसने लगता है मारकस की सरकस से अनीता समझ जाती है कि वो कैसा लड़का है फिर उसी रात अनीता अपने husband हासे और दो बेटियों के साथ डिनर करती है फिर रात को अनीता हासे के साथ intimate होना चाती है लेकिन हासे मना कर देता है जिससे हमें पता चलता है कि इन दोनों के बीच की physical relation ठीक नहीं है फिर अगली सुबा अनीता जोगिंग करने के लिए बाहर जाती है तो वहाँ उसे लगता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है जिसके बाद वो घर आ जाती है और तभी घर के बाहर उसे एक लेटर मिलता है जि अनीता मारकस को छुडाती है और इस लडाई में मारकस को थोड़ी चोट भी लग जाती है तो अनीता उसकी मरहम पट्टी करने लगती है और जब अनीता ऐसा कर रही होती है तो मारकस उसे सिद्ड्यूस करके उसके क्लोज आने की कोसिस करता है और दोनों किस करने ही वाले ह तब ही वहाँ पर एक स्टूडेंट आ जाता है जिसे दोनों किस नहीं कर पाते जिसके बाद अब अनीता मारकस से अट्रैक्ट होने लगती है और वो मारकस के सोचल मेडिया पर उसे स्टॉक करती है इसके बाद वो उसे मैसेज करती है कि आज जो कुछ भी हुआ उसे तुम भ पर इसके बाद अनीता उन्हें बताती है कि मारकस की सरकस से वो स्कूल की ट्रिप पर नहीं जा सकता इसके बाद मारकस उससे अपनी गलतियों के लिए सौरी कहता है और जब ये लोग बात कर रहे होते हैं तब मारकस अपने पैरों से अनीता के पैरों को टच करके उसे सिद करते हैं और अपनीता मूड में होती है तब मिलने के ल Lucian को मैसेश करती है तो मारकुस कहता है कि उसे Ricsey मेडिये चेक करती हैं तो उसे पता चलता है कि वो जुट बोल रहा है और वोकिसी दूसरी लड़की के साथ है इसके अनीता मारकस के घर जाती है और मारकस की मां से मिलती है यहां पर अनीता के और भी दोस्त होते हैं फिर थोड़ी देर बाद मारकस अपने घर आता है और वो अनीता को अपने घर देखकर बहुत हैरान हो जाता है फिर मारकस अनीता से पूछता है कि तुम यहां पर क्या कर रही जिस पर मारकस की माँ उसे बताती है कि अनीता ने उनका बुक कलब जॉइन किया है इसके बाद मारकस नहाने के लिए बाथरूम चला जाता है और फिर अनीता भी बाथरूम का बहाना बना कर बाथरूम के अंदर आ जाती है और यहां बाथरूम के अंदर दोनों में काउट कर पिर अगले दिन मारकस स्कूल नहीं आता और अनीता को पता चलता है कि वो बिमार है इसलिए वो उसे मैसेज करती है तो मारकस कहता है कि वो बिमार है और इसी वज़ा से वो कुछ दिनों तक स्कूल नहीं आएगा इसके बाद अनीता जो अपने हस्बेन के साथ पार्टी में होती है तो वहाँ भी अनीता मारकस को बहुत बार कॉल और मैसेज करती है पर वो उसको रिपलाई नहीं करता और अब अनीता खुद को रोक नहीं पाती और इसलिए वो खुद ही मारकस के घरा जाती है और वहाँ प अनीता को कहता है कि तुम यह मत सोचो कि मैं तुमसे प्यार करता हूं और हम एक कपल हैं उपर से तुम एज में मुझसे बहुत ज़्यादा बड़ी हो फिर वो अनीता को बताता है कि वो मीना को डेट कर रहा है मीना मारकस की ही क्लासमेट होती है वो अनीता से बहुत रूड और जब इसके बारे में मीना को पता चलता है तब वो बहुत रोती है और तभी अनीता उसका फाइदा उठाती है और वो मीना से कहती है कि ये काम मारकस का ही है और वो अच्छा लड़का नहीं है इसलिए तुम्हें उससे ब्रेक अप कर लेना चाहिए फिर इसके बाद अनीत अनीता मीना और मारकस को एक साथ उसके घर पर देखती है तो वो समझ जाती है कि इन दोनों ने अभी तक ब्रेक अप नहीं किया दरसल मारकस ने मीना को कर लिया होता है कि उसने न्यूड पिच्चर को वाइरल नहीं किया और अब मारकस और मीना को साथ देखकर अनीता गुस् प्रेगनेंट हो गई है ये सुनकर मार्कस पूरी तरह से सौक्ड हो जाता है और फिर दोनों कार में जाकर बाते करते हैं अनीता उससे कहती है कि तुम्हें टेंसल लेने की जरूरत नहीं है और मैं इसके बारे में किसी को नहीं बताऊंगी बस तुम मेरे कॉल्स और मैसेज़ का रिप़ाई दिते रहना इसके बाद अनीता फिर से कार के अंदर मार्कस के साथ में काउट करती है अनीता को घराने को कहते हैं ओ लेकिन जब वो घर आती है तो देखती है कि उसका हस्बेन घर पर ही होता है और तभी घर की डोर बेल वचती है तो अनीता डर जाती है क्योंकि उसे लग रहा था कि मारकस सब उसके घर आ चुका था और जब वो दरवाजा खोलती है तो देखती है कि बाहर मारकस की मा खड़ी पिर दूसरे दिन जब वो घर वापस आती है तो देखती है कि उसके हस्बेंड ने उसका बैग पैक करके बाहर रखा है फिर वो दरवाजा खट-कटाती है लेकिन उसका हस्बेंड दरवाजा नहीं खोलता जिसके बाद वो वहाँ से अपना बैग लेकर चली जाती है और अब पूरे स्कूल में ये बात फैल जाती है कि मारकस और अनीता का अफेर चल रहा था और इस वज़े से उसे स्कूल से निकाल दिया जाता है फिर स्कूल से बाहर निकल कर वो मारकस से मिलती और यहां हमें पता चलता है कि मारकस ने ही अपनी मा पूरे स्कूल और अनीता के अफेर के बारे में बताया था और उसने सब को ये भी बताया कि अनीता उसे ब्लैकमेल भी कर रही है उसके पास सिर्फ यही एक रास्ता बचा था कि वो अनीता से अपना पीछा चुड़ा सके और फिर लाश्ट सीन में हमें अनीता को एक बेंच पर बैठा हुआ दिखाया जाता है औ और अब वो पूरी तरह से अकेली है और यहीं पर यह मूवी एंड हो जाती है तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं जल्दी तब तक के लिए बाई एंड टेक केर